सभी को नमस्कार, मैं हूं बॉक्सिंग कोच रोहतास कुमार और मैं लिटिल एंजल बॉक्सिंग एकेडमी में कोचिंग करता हूं। पिछले काफ़ी टाइम से, करीबन 11 साल से मैं बॉक्सिंग की कोचिंग कर रहा हूं और मेरे पास फ़िलहाल करीबन 200 बॉक्सर भाग ट्रेनिंग करते हैं और जिसमें से कम से कम 40 नेशनल लेवल के ऊपर मेडलिस्ट हैं, 18 से 20 इंटरनेशनल हैं और वर्ल्ड लेवल पे 4 से 5 बॉक्सर मेडल ले चुके हैं। और फिलहाल इसी महीने में वंशज चौहान जो है वर्ल्ड चैंपियन होके मेरे पास लौटा है और मुझे बड़ी खुशी है कि बच्चे लगातार जॉब पे अपने कामयाबी हासिल कर रहे हैं। मैं एक साधारण किसान परिवार से संबंध रखता हूँ। मेरे पिताजी खेती करते हैं और हर एक बॉक्सर की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसे पड़ाव आते हैं जहाँ आदमी थोड़ा सा पीछे हट जाता है, पर मेरे अंदर एक पॉजिटिविटी है हमेशा ही। चाहे मैंने कोई भी काम किया हो, मैंने खेती की, मैंने भैंसों को नहलाया, तालाबों में किया, लेकिन मेरे अंदर एक जज्बा था कि मैं ग्राउंड के टाइम पे जाना ही जाना। तो खेत में पूरे दिन मैं गेहूं काट के भी अपने खेत से लगातार दौड़ता हुआ अपने घर तक आता था। और मैंने कभी ट्रेनिंग में कभी भी मैंने अपने आप को मिस नहीं किया। मैं ट्रेनिंग नहीं कर सकता, मुझे चाहे कितनी भी थकान हो मैं ट्रेनिंग कर सकता हूँ। और मैंने लगातार ये प्रयास किए। मैं हिसार से बिलोंग करता हूँ और बेसिकली मेरा गांव कुंभा है। और स्टार्टिंग में मैंने अपना गेम सिक्स्थ क्लास से खो खो और कबड्डी को चुना था मैंने, जो आगे चलकर जब पता चला, लोग कहना शुरू कर दिया कि आप लड़कियों वाला गेम खेलते हैं बॉक्सिंग। तो इलेवेंथ में मैंने जाट स्कूल में एडमिशन लिया हिसार में और बॉक्सिंग कोच से मिलने पहुंच गए। हम तीन आदमी गए, तीन गए भाई हमने बॉक्सिंग करनी है। तो कोच साहब बोले कि आप बॉक्सिंग क्यों करना चाहते हो, इसमें तो आप जीतोगे तब भी पिटोगे और हारोगे तब भी पिटोगे। तो वो दो साथी थे वो पीछे हट गए, लेकिन मैं नेक्स्ट डे भी मैंने बॉक्सिंग ज्वाइन कर लिया। मैं, मैं देखना है कि लड़कियों वाला गेम छोड़ के मर्दों वाला गेम कौन सा है, और मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया। और स्टार्टिंग में मैं ट्वेल्थ क्लास में मैंने बॉक्सिंग शुरू की और पहले 3 महीने में मैं हरियाणा स्टेट का सिल्वर मेडलिस्ट था जो पंचकुला में आयोजित हुई थी। उसके बाद लगातार ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी में 4 बार मैं मेडलिस्ट रहा और लगातार ये सिलसिला चलते चलते फिर पारिवारिक परिस्थितियाँ भी बहुत सारी बीच में गंभीर हुई, बॉक्सिंग भी छूट गई। फिर लगातार कुछ अपने काम करने की नीयत में गांव में खेती भी किया, काम किया, दोबारा वापस लौटना मेरे लिए आसान नहीं था, पर उसके लिए मेरे भाई ने मेरा बहुत सहयोग किया और मैंने वापस अपना पढ़ाई का सिलसिला शुरू किया। अब पढ़ाई स्पोर्ट्समैन इतनी अच्छी करते नहीं है, लेकिन मैंने पढ़ाई करना इतना उसको टाइमिंग देना शुरू किया कि जब से मैंने पढ़ना सीखा फिर मेरी ए ग्रेड है, डी पी एड में, एम पी एड में, एन आई एस में, सब में मेरी ए ग्रेड है। M P Ed A grade लेने के बाद मैंने एन आई एस में अपना डिप्लोमा शुरू किया और मेरी इतनी बेहतरीन तैयारी थी उस टाइम पे पढ़ाई की कि मेरे जो साथी कोच थे मैं उनको बैठ के पढ़ाता था, रात को उनकी तैयारी करवाता था एग्ज़ाम की, और स्पेशली उनकी बहुत हेल्प करता था और सभी मेरे से खुश थे क्योंकि जहाँ तक मैंने पढ़ाई नहीं की वहाँ तक तो मैंने नहीं की, लेकिन जहाँ से मैंने पढ़ाई की उसके बाद मैं एक टीचर भी बना। मैंने अपने साथियों की बहुत सहायता की और सब मेरे से खुश थे, मेरे अजीज़ थे सारे मित्र। और उस एन आई एस में गांव में स्कूलिंग के बाद मैंने जाट स्कूल में एडमिशन लिया और वहाँ मैंने बॉक्सिंग स्टार्ट की। बॉक्सिंग के दौरान मुझे कभी ये याद नहीं आता कि मेरे कोच ने कुछ कहा हो, इतनी रनिंग करनी है, इतना हार्ड वर्क करना है, इतनी स्टेयर्स करनी है। मैंने कभी भी मेरे मुंह से ये नहीं कहा कि मेरे से नहीं होगा। तो मेरा कोच भी बहुत इम्प्रेस था मेरी मेहनत से, श्री सुबह सिंह बेनीवाल जी मेरे कोच थे। और लगातार मैं प्रयास करते करते इस संघर्ष की सीढ़ियों पर चढ़ते चढ़ते मैं बॉक्सिंग कोच बना और बॉक्सिंग कोचिंग भी मैंने बहुत अच्छे से शुरुआत की है और बहुत ज़्यादा मेहनत, चार चार बजे उठ के, तीन तीन बजे उठ के, नौ नौ घंटे मैंने मेहनत की और बच्चों को बहुत जल्दी से नेशनल लेवल के ऊपर कामयाब किया। और मुझे खुशी है इस बात की कि कोई भी जो एकाग्रता से मेहनत करेगा वो बहुत सफलता की सीढ़ियों को आराम से चढ़ सकता है। एन आई एस के दौरान मुझे इंजरी का सामना करना पड़ा, मेरे हाथ की हड्डी बिल्कुल टूटी हुई थी और मैं सोच रहा था कि कैसे मैं एक साल की इस एन आई एस में अपना डिप्लोमा पूरी निष्ठा से पूरा करूं, और वो मैंने किया। और इसके लिए मेरे साथियों ने मेरे मदद भी की और हम बहुत खेल खेल में, मजाक मजाक में एन आई एस हम पूरी कर गए। कब किया हमने पता भी नहीं चला। एक साल ऐसा बहुत जज्बे से बीता हमारा। और जो मेरे साथी हैं वो आज भी लगातार हमारे साथ टच में हैं, मोटिवेट करते हैं, हम भी आपस में बात करते हैं, बॉक्सिंग कोचिंग के बारे में बात करते हैं। और एन आई एस डिग्री लेने के बाद भी आपको बहुत कुछ सीखना पड़ता है। एक बॉक्सिंग कोच प्रेजेंट्स में रहना, प्रेजेंट्स की ट्रेनिंग करवाई। ये मैं कहता हूँ कि मैं कोचिंग जब से मैंने स्टार्ट की है तो उसमें लगातार मैंने अपना जो बदलाव की ज़रूरत थी बच्चों को नया नया सिखाने की, तो मैंने लगातार अपना शेड्यूल भी चेंज किया ताकि बच्चे अच्छा खेल पाएँ। और वो लगातार ऐसे प्रयासों से मुझे बहुत मोटिवेशन मिला और बच्चे लगातार सीढ़ियों पे चढ़ते गए और मैं इस कामयाबी के सफ़र में लगातार बढ़ता चला गया। मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बढ़ता चला गया। कोचिंग कैरियर की शुरुआत मेरी 2010 से है। मैंने एक प्राइवेट स्कूल से अपनी कोचिंग की स्टार्टिंग की और बहुत सारी परेशानियां वहाँ भी मैंने सामना करना करना पड़ा। और मेरे को एक चैलेंज था कोचेज़ का कि आप इतना नहीं कर सकते। मैं उनकी मदद भी लेता था अपने एक्सपीरियंस के लिए कि मुझे क्या करना चाहिए, इतने सारे बच्चे हैं, इनमें एडवांस भी है, बिगनर भी है, इनको मैं कैसे हैंडल करूँ। तो थोड़ी सी उन्होंने चैलेंज के लिए मेरे ऊपर थोड़ा कटाक्ष भी किया और मैं उसको एक चैलेंज मान गया। तो मैंने उस स्कूल के जितने भी स्पोर्ट्स है सबको पीछे छोड़ दिया एक साल में। और लगातार कैरियर की शुरुआत करते करते फिर मैं लिटिल एंजल में आशीष अजी से मैं मिला, जिन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा सहायता की। उनके मुंह से मैंने जो भी अपनी डिमांड रखी है किसी सामान के प्रति, इक्विपमेंट्स के प्रति, फैसिलिटी के प्रति, आशीष आर्या जी ने मेरा इतनी सहायता की कि मैं लगातार फिर अपना पीछे मुड़ के नहीं देखा मैंने। जैसे जैसे सुविधाएं बढ़ती गई, जैसे जैसे बच्चों का कैरियर टाइम आया, तो मैं आगे आगे निकलता चला गया। और उस आदमी को ने जो मेरे लिए किया, मैं उसके लिए उसका धन्यवाद करता हूँ।
मेरी ट्रेनिंग की शुरुआत सुबह साढ़े चार बजे होती है और मैं लगभग तीन सेशन लेता हूँ, दिन में साढ़े दस बजे और शाम को चार बजे। इस करियर में बहुत सारे बॉक्सर मेरे पास इंटरनेशनल है। मेरा एक बच्चा सिसाना गांव से है, सचिन कुमार, जो ओलंपिक क्वालिफाई तक पहुंचा और चाइना से वो एक स्कोर से चूक गया, नहीं तो मेरे खाते में एक ओलंपियन भी होता। इसके अतिरिक्त मेरे पास और भी बहुत सारे बॉक्सर हैं। सचिन दलाल है, पवन नरवाल है, मनीषा नरवाल जो वर्ल्ड लेवल पे मेडल लेके आई है, वंशज चौहान है, अंकित शर्मा है। अंकित शर्मा अभी सबसे यंग एज में सीनियर में परफॉर्मेंस लेके आया, सिल्वर मेडल लेके आया। अभी फिर पीछे हुई नेशनल गेम्स में गोल्ड मेडल लिया, उसने सारी बाउट एक तरफा जीतते हुए मेडल हासिल किया। इसी इसी तर्ज पर वंशज चौहान ने भी वर्ल्ड लेवल पे सारी बाउटें एक तरफा चलाते हुए उसकी सिर्फ एक बाउट क्लोज हुई है यूएसए के साथ, वो थ्री टू के डिसीजन में, बाकी सारी बाउटें छः बाउटें फाइव जीरो पे जीत के उसने वर्ल्ड लेवल पे अपना इतिहास दर्ज किया। और मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी महसूस हुई कि मेरा बच्चा वर्ल्ड लेवल पे एक तरफा मेडल ले आ सकता है। और मुझे बहुत उम्मीद है और मैं एक बहुत ही will power का आदमी हूँ, मुझे पूर्ण विश्वास है कि मैं ओलंपिक में भी अपना बच्चा बहुत नज़दीक टाइम पे भेज दूँगा। भारत के हर कोने से मेरे पास आज बच्चे आए हुए हैं और इनमें हिमाचल है, यूपी है, दिल्ली है, राजस्थान है, इसके अतिरिक्त और भी बॉक्सर हैं। छत्तीसगढ़ से पांच बॉक्सर आए हैं, बहुत नेशनल लेवल के हैं। और मैं अब भी मेरे करीबन ये अभी नेशनल होगी, इसमें बारह बॉक्सर जो हैं, कम से कम बारह बॉक्सर सीनियर नेशनल में एक साथ भाग लेंगे। और करीबन दो सौ बॉक्सर मेरे पास अभी ट्रेनिंग करते हैं, भारत के हर कोने से आए हुए हैं। पूरी कॉलोनी में बॉक्सर छाए हुए हैं, लगातार पीजी भर रहे हैं। मेरे पास भी हॉस्टल है जो पूरा भरा हुआ है बच्चों से और लगातार प्रयास बढ़ रहे हैं। डाइट को भी मैं खुद प्लान करता हूँ और बच्चों को गाइड भी करता हूँ डाइट के बारे में कि आपने ये लेना है। वज़न के बारे में मैं बताता हूँ, वेट आपने कैसे कंट्रोल करना है ताकि आपकी परफॉर्मेंस सेम चलती रहे। तो बहुत सारी चीज़ें कठिनाई आती बॉक्सर के उसके अंदर करियर में कि वज़न कैसे कंट्रोल करना है, कौन सी डाइट किस टाइम पे लेनी है, इन सब के लिए मैं बढ़ चढ़ के बच्चों को हिस्सा लेता हूँ। इसके अतिरिक्त हमारी टेक्निक है, टैक्टिस है, अलग अलग सेशन में लेता हूँ। टैक्टिस के बारे में अलग से बात करते हैं कि आपको सिर्फ टेक्निक पर्याप्त नहीं है, कुछ टैक्टिस भी हैं जो बॉक्सिंग में आपको अपनानी पड़ेंगी। और मेरे बच्चे वो उसको अपना के लगातार बड़े अच्छे प्रयास के साथ बड़े बड़े मेडल लेके आ रहे हैं। इस बात की मुझे बहुत खुशी है। बॉक्सर बॉक्सिंग में करियर बनाना चाहते हैं वो मेरे पास आ सकते हैं। मेरे पास बहुत अच्छी सुविधाएं हैं, जिम है, संस्था के दिया हुआ दो रिंग हैं और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत वेल सेटेड है। जो करियर बनाना चाहते हैं बच्चे वो अपने बॉक्सिंग में करियर बना सकते हैं और असंभव नहीं है बॉक्सिंग। बॉक्सिंग में मुश्किलें ज़रूर आती हैं, लेकिन अगर आप एकाग्रता से लगे रहते हैं तो बॉक्सिंग में हंड्रेड परसेंट आप वो पा सकते हैं जिसकी आपने इच्छा भी कल्पना भी नहीं की।
बॉक्सिंग में आप अपना करियर चुन सकते हैं। मेरे पास बच्चे हैं, अंकित शर्मा है जो बहुत यंग एज में मेडलिस्ट हुआ है, वंशज चौहान है, पवन नरवाल है, मनीषा नरवाल है, सोनू ढुल है, सचिन दलाल है, जिन्होंने अपने करियर बॉक्सिंग में चुना। और अगर आपकी टफनेस ज़्यादा है, अगर आपकी will power ज़्यादा है, अगर आप अपने आप से हार नहीं मानते, तो बॉक्सिंग में करियर बनाना कोई मुश्किल नहीं है। थोड़ी सी कठिनाई ज़रूर होती है, थोड़ी इंजरी आती है, थोड़ा कुछ सिस्टम रह जाता है आपका पीछे, लेकिन आपको कभी ज़िंदगी में हार नहीं माननी। मैं आपको एक ही बात कहता हूँ कि पूरी एकाग्रता से, पूरी निष्ठा से आप अपना प्रयास करिए, आप बॉक्सिंग में कामयाब हो सकते हैं। वो हर चीज़ पा सकते हैं जो एक माँ बाप को खुशी देती है, जो एक कोच को खुशी देती है। बॉक्सिंग में सिर्फ मेहनत ही पर्याप्त नहीं है। आप मेहनत इतनी करिए कि आपका आईक्यू बहुत नज़दीक से पंच देख सके और आप एक एक चीज़ को अच्छे से हैंडल कर सकें और सामने खड़े हुए बॉक्सर की इंचों में गहराई नाप सके, इसके पंच कहाँ तक आएंगे। आप अपना करियर बना सकते हैं अपना, और कोई मुश्किल भी नहीं है, लेकिन एकाग्रता आपको बनानी पड़ेगी, जिसके लिए आपको लगातार प्रयास करना है, अपने रिंग पे खड़ा होना है, अपने करियर के लिए अपने घंटे घंटों बिताने हैं, तो बहुत बिल्कुल आसानी से आपको कामयाबी मिल सकती है। आज जो हमारे साथी कुलदीप मान ने जो मेरे को यहाँ बुलाकर जो इतना टाइम मेरे साथ स्पेंड किया और साथ साथ मुझे मोटिवेट करते रहे, बार बार मेरे को मोटिवेट करते हैं कि आप लगे रहें करियर में, जिससे मैं बहुत मोटिवेट हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आगे ऐसे ही मुझे मोटिवेट करते रहे। मैं करियर के उस दम को चूम लूँगा जहाँ लोग सोचते भी नहीं हैं। मैं उस ओलंपिक को भी, पोडियम को बहुत जल्दी इसे पा लूँगा। मेरे साथ ऐसे ऐसे साथी हैं कुलदीप मान जैसे, जो मेरी लगातार सहायता करते हैं। मैं, मेरे लिए कोई भी मुश्किल नहीं है। आप सभी साथियों का बहुत तहे दिल से मैं धन्यवाद करता हूं जो मुझे आप सुन रहे हैं और मेरी करियर के प्रति आपकी सजगता, जो मैं आपको सिखाना चाहता हूं, जो मैं बताना चाहता हूं, नाकामयाबी आपकी ज़िंदगी में नहीं है, आप कामयाब आदमी हैं। मेरे निष्ठा क्रम पे चलिए, आप कामयाब हो जाएं।